तो ये दूसरा लेक्चर है आपका। तो इसमें आपको जो है किस क्वेश्चन है, किसी संख्या के तीन बटे चार और दो बटे तीन तीन बटे चार का दो बटे तीन चौबीस के बराबर है तो उस संख्या का एक बटे चार क्या होगा? तो जो है, मान लीजिए कोई संख्या x है, उसका क्या कह रहा है? तीन बटे चार, यानी मल्टीप्लाई कर देंगे तीन बटे चार से, और का दिया है, का का मतलब भी मल्टीप्लाई ही होता है। दो बटे तीन, जो कि बराबर है किसके? चौबीस के बराबर है। तो x की वैल्यू निकाल देंगे, पक्षांतर करेंगे तो x की वैल्यू यहाँ पे आपको निकलेगी, जो कि आपको यहाँ पे बारह निकल के आएगी x की वैल्यू, ठीक है। यहाँ पर फोर्टी एट एक्स की वैल्यू निकल के आएगी, ट्वेल्व नहीं, बारह नहीं निकल के आएगी, फोर्टी एट निकल के आएगी। और संख्या का एक बटे चारवां क्या होगा, जो x की वैल्यू आई है उसका एक बटे चारवां भाग क्या होगा, तो जो x की वैल्यू आई है उसको एक बटे चार से मल्टीप्लाई कर देंगे तो एक बटे चारवां भाग पता चल जाएगा, जो कि बारह होगा, ये आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है seven plus two root ten का वर्गमूल होगा। तो वर्गमूल के लिए इसको रूट के अंदर कर देंगे और जो दिया हुआ है तो ये आ जाएगा रूट में seven plus two root ten. तो क्योंकि रूट ऊपर से लगाएँ क्योंकि वर्गमूल निकालना है आपको। अब क्या करना है कि सेवन को आप फाइव प्लस टू, पाँच और दो, पाँच धन दो, फाइव प्लस टू लिख सकते हैं, टू क्योंकि तोड़ दिया सेवन को, फाइव प्लस टू लिख सकते हैं, प्लस टू और रूट में टेन है तो टेन को पाँच दूना दस होता है तो दो two multiplied by five multiply five लिख सकते हैं। अब दोबारा आप अगर दो के ऊपर रूट चढ़ा देंगे तो इसको स्क्वायर लिख सकते हैं, जब इसको तोड़ेंगे तो दो ही आएगा। उसी तरीके से पाँच को रूट जो है रूट लगा के ऊपर से स्क्वायर कर देंगे और प्लस ए इंटू बी, यहाँ पे टू भी है, ऊपर से टू भी आया है ये वाला, टू ए इंटू बी, तो ये किसके उसमें होगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर के फॉर्म में हो गया। तो क्या करेंगे, root two plus root five को बाहर निकाल लेंगे क्योंकि होल स्क्वायर हो गया इसका, ये आपका आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सांख्यिकी में प्रसारण का विश्लेषण नामक किस नामक विधि का मुख्य श्रेय लाप्लास को है। जो मुख्य श्रेय है सांख्यिकी के, सांख्यिकी में प्रसारण का, प्रसारण का विश्लेषण नामक विधि का मुख्य श्रेय लाप्लास को दिया जाता है।
अगला क्वेश्चन है, किसी संख्या के साठ परसेंट का तीन बटे पाँचवा भाग छत्तीस है तो वह संख्या है। तो किसी संख्या का साठ परसेंट तो को मान लीजिए कोई संख्या x है, उसका साठ परसेंट जो है, साठ परसेंट का तीन बटे पाँचवा भाग, यहाँ पे दिया साठ परसेंट का तीन बटे पाँचवा भाग तो साठ परसेंट और का के जगह मल्टीप्लाई कर देंगे, जो किसके बराबर है, छत्तीस के बराबर है तो बराबर छत्तीस, थर्टी सिक्स कर देंगे। तो x के सिक्सटी सिक्स मतलब x का सिक्सटी मतलब जहाँ पे का आएगा वहाँ पे समझ लीजिए मल्टीप्लाई है। तो सिक्सटी परसेंट, सिक्स परसेंट को जब हटाएँगे तो हंड्रेड हो जाएगा नीचे, और का तीन बटे पाँच तो मल्टीप्लाइड बाई थ्री, तीन बटे पाँच, क्योंकि का है, जब का हटता है तो मल्टीप्लाई हो जाता है, ये थर्टी सिक्स आएगा। तो पक्षांतर करके कैलकुलेट करेंगे तो x की वैल्यू आ जाएगी। तो जो है आपका आंसर यही आ जाएगा हंड्रेड। वो संख्या क्या है, जो वो संख्या हंड्रेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाई है तो पाई एक अपरिमेय संख्या है, तो यहाँ पे परिमेय संख्या नहीं होगा, एक अपरिमेय संख्या है। अगला क्वेश्चन है, यदि ए बाई थ्री बराबर ए बी बाई फोर बराबर सी बाई थ्री हो तो A plus B plus C का डिवाइडेड बाई सी का मान क्या होगा। तो यहाँ पे करना क्या है, जो आपको ए बाई थ्री और बी बाई फोर और सी बाई सेवन है उसके बराबर के मान लेना है, ठीक है, बराबर करके के। तो ए क्या आ जाएगा, थ्री के आ जाएगा, यहाँ से मल्टीप्लाई होगा तो बी क्या आ जाएगा, फोर के आ जाएगा, सी क्या आएगा, सेवन के आ जाएगा यहाँ से। अब A plus B plus C divided by C के फॉर्म में लिखना है, तो ए क्या है, थ्री के आया है, बी क्या है, फोर के आया है, और सी क्या है, सेवन के आया है, डिवाइडेड बाई सी, सी जो है सेवन के है। जब इसको कैलकुलेट करेंगे के के फॉर्म में आएगा तो फोर्टीन के बाई सेवन के आ जाएगा, जो कि लास्ट आंसर टू निकल के आएगा। ये आपका राइट आंसर है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, three seven eight multiplied by two three six multiplied by four five nine multiplied three one two के गुणनफल में इकाई अंक होगा, तो इसके गुणनफल में इकाई का अंक क्या होगा। तो आपको क्या करना है कि सबके इकाई के अंक को ले लेना है, जैसे इसका एट है, इसका सिक्स है, इसका नाइन है, इसका टू है, तो सबको लेके मल्टीप्लाई कर लेना है। तो ये आएगा एट हंड्रेड सिक्सटी फोर। इसमें अब इकाई का अंक ढूंढना है, तो इसमें इकाई का अंक क्या है, फोर है, तो ये आपका फोर आंसर आ जाएगा। तो ये बहुत इजी तरीके से हो जाता है। दो संख्याओं के महत्तम समापवर्तक तथा लघुत्तम समापवर्तक क्रमशः बारह तथा बहत्तर है। यदि इन संख्याओं का योगफल साठ हो तो इनमें से एक संख्या होगी। दो संख्याएँ हैं, उनमें से एक लघुत्तम समा महत्तम समापवर्तक जो है बारह है उसका, और लघुत्तम समापवर्तक उसी संख्या का बहत्तर है, एक ही संख्या का। तो माना वो माना संख्याएँ क्या है, X तथा y है। X plus Y जो है, मसा, x और y दो संख्याएँ हैं, जिनका जो है ये साठ, सिक्सटी आया है। ये आपका क्या है? इन दोनों संख्याओं का योगफल है। तो दिया क्या है? मसा ट्वेल्व है और लसा जो है बहत्तर है। ये अलग अलग संख्याएँ हैं, दो संख्याएँ, एक x है और एक y है इनका। अब क्या करेंगे कि जो है इनमें से एक संख्या ज्ञात करनी, मतलब x और y की वैल्यू ज्ञात करनी है। तो फार्मूला क्या होता है? X minus Y का होल स्क्वायर जो है बराबर होता है x plus Y का whole square minus four x y. एक तरीके का फार्मूला होता है, ये रटना पड़ेगा आपको। तो x minus Y का होल स्क्वायर बराबर x plus Y का होल स्क्वायर, तो x plus y already given है सिक्सटी है, minus four x y. X क्या है? ट्वेल्व है और y क्या है? एक्स वाई क्या है? Y क्या है? सेवेंटी टू है। और x दो संख्याएं, x जो है इसे ये है और y ये है, तो four x y, x minus y का होल स्क्वायर, तो इसका जो है वर्गमूल सॉरी स्क्वायर करेंगे तो थर्टी सिक्स हंड्रेड आएगा और इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये निकल के आएगा और बीच में माइनस का साइन है जो कि इक्वल होगा x minus Y square एक वन हंड्रेड फोर्टी फोर के बराबर होगा। तो x minus Y जो है इसको इधर ले जाएंगे तो ट्वेल्व आ जाएगा। अब x minus Y twelve निकल के आया और x plus Y का मान पहले से सिक्सटी पता है, तो दोनों को इक्वेशन को रखने पे आपको x और y की वैल्यू पता चल जाएगी। तो x की वैल्यू कितनी निकल के आएगी? थर्टी सिक्स और y की ट्वेंटी फोर। तो इनमें से एक संख्या क्या है? तो एक एक छत्तीस है, एक ट्वेंटी फोर है, तो आंसर में आपको ट्वेंटी फोर दिया है, यानी कि एक दिया है तो एक ट्वेंटी फोर है। अगला क्वेश्चन है, एक शिक्षक ने ब्लैक बोर्ड पर लिखा ट्वेंटी नाइन मल्टीप्लाइड फोर ज्ञात कीजिए। एक विद्यार्थी ने अपनी अभ्यास पुस्तिका पर इसे ट्वेंटी सेवन इंटू फोर उतारा और नीचे दर्शाए अनुसार हल किया। तो टू ट्वेंटी सेवन और मल्टीप्लाइड बाई फोर, जहाँ की इसने गलत आंसर लिखा। तो इस शिक्षक द्वारा क्या है, द्वारा जो है कुछ ऑप्शन दिए गए हैं कि उसे जो है विद्यार्थी जो है, छात्र जो है, उसने जो प्रश्न हल करने का तरीका तो सही है, लेकिन उसने क्वेश्चन को गलत उतारा है। तो ये जानने की कोशिश करेंगे कि यह कारण जानने का प्रयास करना चाहिए कि विद्यार्थी ने प्रश्न को गलत क्यों उतारा। उसे सही प्रक्रिया के लिए पूरे पाँच अंक देने चाहिए, क्योंकि उसने सही क्वेश्चन सॉल्व किया, लेकिन उसको क्वेश्चन लिखने में दिक्कत आई है। तो उसका रीज़न क्या है ये पता लगाना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी वस्तु का क्रय मूल्य उसके विक्रय मूल्य का तीन बटे दो है तो लाभ या हानि का प्रतिशत क्या होगा? तो क्रय मूल्य जो है विक्रय मूल्य का तीन बटे दो है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, मानेंगे विक्रय मूल्य जो है सौ रुपये है। माना आपने विक्रय मूल्य सौ रुपये है, तो वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा? कह रहा है कि जो क्रय मूल्य है वो विक्रय मूल्य का तीन बटे दो है, तो विक्रय मूल्य सौ रुपये है तो क्रय मूल्य क्या होगा, उसका तीन बटे दो होगा क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। क्वेश्चन में लिखा है कि जो क्रय मूल्य है वो उसके विक्रय विक्रय मूल्य का तीन बटे दो है। तो यहाँ पे विक्रय मूल्य की जो हमने माना है हंड्रेड लिख देंगे तो आपका क्रय मूल्य एक सौ पचास रुपये निकल के आ जाएगा। यहाँ पे क्रय मूल्य विक्रय मूल्य से अधिक है, तो यहाँ पे क्या पता चल रहा है कि यहाँ पे क्या हो रहा है, हानि हो रही है, क्योंकि जितने में खरीदा है और बेचा उससे कम में है, तो यहाँ पे हानि हुई है। तो हानि कितनी की हुई है, हानि ज्ञात करने के लिए क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य फार्मूला होता है, लगाएँगे। तो क्रय मूल्य एक सौ पचास रुपये है और विक्रय मूल्य हंड्रेड, तो पचास रुपये की हानि हुई है। लेकिन हानि को क्या ज्ञात करना है, आपको प्रतिशत में निकालना है हानि को। तो हानि का प्रतिशत क्या करना है कि जो हानि हुई है और टोटल जो आपका जो है विक्रय मूल्य, हाँ आपका क्रय मूल्य जो है वो टोटल जो ज़्यादा वाला अमाउंट है उसे रखना है क्रय मूल्य। तो हानि डिवाइडेड बाई क्रम क्रय मूल्य मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड, तो परसेंट में निकलेगा ये thirty three one by three percent, ये इसको कैलकुलेट करेंगे तो। अगला क्वेश्चन है, किसी कमरे को चारों दीवारों द्वारा कुछ कुल क्षेत्रफल 660 मीटर स्क्वायर है तथा लंबाई उसकी चौड़ाई की दो गुनी है। यदि कमरे की ऊंचाई 11 मीटर है तो उसकी छत का क्षेत्रफल है। तो यहाँ पे जैसा कि गिवन है, कमरे के चारों दीवारों का क्षेत्रफल 660 है मीटर स्क्वायर है। तो कमरे की ऊंचाई जो है 11 मीटर दिया है, कमरे की लंबाई जो है चौड़ाई की दुगुनी है, तो लंबाई बराबर जो है दो दो गुणित कमरे की चौड़ाई जो है बी है, तो एल जो है दो बी के बराबर है, चौड़ाई की दुगुनी है, जो एल है वो चौड़ाई चौड़ाई की दुगुनी है।
अगला है दीवारों का क्षेत्रफल। दीवारों का कुल क्षेत्रफल क्या होगा? Two multiplied by L plus B plus H. ये फार्मूला होता है दीवारों का कुल क्षेत्रफल निकालने के लिए। Two L plus B multiplied by H जो है दीवारों का कुल क्षेत्रफल निकालने का फार्मूला है। तो एरिया जो दिया है गिवन है 660 दिया है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, और टू और एल क्या है पहले से ही टू बी यहाँ पे आ गया और प्लस बी और एच जो है इलेवन दिया हुआ है।
हम्म? ये चल रहा है
जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो आपको एल की वैल्यू, बी की वैल्यू निकल के आएगी यहाँ से टेन निकल के आएगी, और जब इस बी की वैल्यू यहाँ रखेंगे तो ये एल की वैल्यू ट्वेंटी मीटर निकल के आएगी।
मत खाना बेटे। काम कर रहा हूँ मैं। तो दबाओगे तो खराब हो जाएगा। जैसे तैसे ना बेटे खराब हो जाएगा।
यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, यदि सिक्स ज़ीरो फोर बीच में स्पेस है, सिक्स ग्यारह से विभाज्य हो तो रिक्त स्थान का पूर्णांक है।
इतना देख के चिल्लाती है।
तो आपको रिक्त स्थान का जो क्या नंबर है यहाँ पे क्या होगा, जो कि ग्यारह से विभाजित हो जाए सब। तो यहाँ पे क्या करना है आपको कि जीरो होगा अंतर जो है, और सम स्थानों का योग निकालना पड़ेगा। सम स्थानों का योग जो है जीरो, और यहाँ पे जो खाली स्थान है वहाँ पे एक्स मान लिया तो जीरो प्लस एक्स हो गया। और विषम स्थानों का अंकों का योग six plus four plus six, विषम का क्या है six plus four plus six जो कि सिक्सटीन के बराबर है। विषम स्थानों के अंकों का योग जो है सिक्सटीन आ रहा है, सम का zero plus six, zero plus x. अब क्या करना है कि सम तथा विषम स्थानों के अंकों को के योगों का अंतर, तो जो है सम का जो है जो सोलह में से ग्यारह को घटाएँगे, जो सम आया है, सम विषम संख्या आई है, उसमें से जब अंतर करेंगे इलेवन को तो आपको फाइव नहीं मिलेगा। यहाँ पे देख लीजिए सोलह माइनस एक्स, तो आपको जो कि बराबर है ग्यारह के, ठीक है, जितन जो जिससे काटनी है उसको इक्वल में कर देंगे तो एक्स की वैल्यू आपको पाँच आ जाएगी।
नहीं।
आपको क्या करना है, विषम संख्याओं का योग माइनस सम संख्याओं का योग बराबर जो है जिससे काटनी है उसे रख देना है, तो x की वैल्यू आ जाएगी, यही आपका आंसर होगा। जैसा कि क्वेश्चन में दिया हुआ है x बराबर फाइव दिया है, ये पांचवा फाइव राइट आंसर है। बीसवीं सदी के स्वशिक्षित भारतीय गणितीय प्रतिभावना व्यक्ति कौन थे? तो ये श्रीनिवास रामानुज थे। श्रीनिवास रामानुज बीसवीं सदी के स्वशिक्षित भारतीय गणितीय प्रतिभावना व्यक्ति थे।
अगला क्वेश्चन है, दो संख्याओं में से बड़ी संख्या का दोगुना छोटी संख्या के पाँच गुने से तीन ज़्यादा है तथा बड़ी संख्या के चार गुने छोटी संख्या के तीन गुने से इकहत्तर है। योग का गुने का योग इकहत्तर है, वे संख्याएँ क्या है? तो बड़ी संख्या जो है आपका x मान लिया है आपने और छोटी संख्या जो है y मान लिया है आपने। तो क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि बड़ी संख्या का दो गुना, बड़ी संख्या का दो गुना तो टू एक्स ले लिया के पाँच गुने से ज़्यादा है, छोटी संख्या के पाँच गुने से ज़्यादा है, ठीक है? दो गुना छोटी संख्या के पाँच गुने से तीन ज़्यादा है, यानी कि जो बड़ी संख्या जो है ज़्यादा है किससे? छोटी संख्या से तीन ज़्यादा है। तो यानी कि इसमें से इसको घटाएँगे तो आपको जो है ये थ्री आंसर फाइंड होगा। तो इसलिए ये ज़्यादा है, क्योंकि ये ज़्यादा है तभी इसमें से घटा रहे हैं तो जो आंसर मिल रहा है ये तीन मिल रहा है, क्योंकि जो बड़ी संख्या है वो छोटी संख्या से तीन ज़्यादा है, इसलिए यहाँ पे माइनस का साइन लगा है। अब क्या कह रहा है कि बड़ी संख्या के चार गुने, जो बड़ी वाली संख्या x है उसका चार गुना, छोटी संख्या के तीन गुने, जो y है उसके तीन गुने का योग जब जोड़ देंगे दोनों को, योग दे रहा है क्वेश्चन में, इकहत्तर के बराबर है, तो वो संख्याएँ क्या है? तो समीकरण एक और समीकरण दो बन गया। अब इनको सॉल्व करेंगे तो x और y की वैल्यू पता चल जाएगी। तो x की वैल्यू फोर्टीन आ जाएगी और y की पाँच आ जाएगी, यही आपका आंसर हो जाएगा थर्ड वाला। अगला क्वेश्चन है, पाँच सेमी एक भुजा वाले एक घन के सभी फलकों पर रंग लगाया जाता है, यदि इसे एक सेमी क्यूब वाले घन में काटा जाता है तो एक सेंटीमीटर क्यूब वाले कितने घन घनों में के, केवल एक ही फलक पर रंग होगा? इस क्वेश्चन को अगले पार्ट में बताया जाएगा। Thanks for watching, like comment and subscribe the channel.